पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
दोनों खेमों में सीट शेयरिंग का समझौता हो गया है और उम्मीदवारों का भी कमोबेश अगर देखा जाए तो घोषणा हो गया है। लेकिन इसमें दो तीन बातें बहुत महत्वपूर्ण थी जिसकी चर्चा हमने आज दिन में भी आपके साथ किया था और लगातार हम पिछले कई दिनों से कर रहे हैं कि आखिर क्या होगा उन लोगों का जो इस दोनों खेमे से छूट गए हैं। क्या होगा मुकेश सहनी का? मुकेश सहनी क्या अकेले लड़ाई लड़ेंगे या फिर पशुपति कुमार पारस कोई नया प्लेटफॉर्म खोजेंगे? इन सारी बातों को लेकर के जिस तरह से ये पूरी कहानी रची गई है और 2024 के चुनाव में जिस तरह से पशुपति कुमार पारस अर्श से फर्श पर आकर के गिरे हैं, उसको लेकर के काफ़ी चर्चाएँ तेज हो गई थी। जैसा कि आप सभी जानते हैं 2024 के लोकसभा चुनाव में 40 सीटों वाले Bihar में एनडीए बेहद महत्वपूर्ण भूमिका में है और एनडीए ने इस बात को लेकर के भी दावा किया है कि देश भर में 400 और Bihar में 40 कम से कम सीटें लेकर के आएंगे, यानी कि जो 40 सीटें हैं वो सभी सीटें जीत करके इस बार क्लीन स्वीप करेंगे। ऐसे में सहयोगी दलों की नाराज़गी से बहुत कुछ उलट पुलट सकता है। हालांकि आपको बता दें कि एनडीए में बहुत कुछ उलट पुलट की संभावनाएं अब नहीं रह गई हैं। पशुपति कुमार पारस ने विद्रोह जरूर किया था, लेकिन अभी वो कहाँ हैं, क्या कुछ कर रहे हैं, ये अभी तक किसी को नहीं पता चला है। तो वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि अगर झमेले की बात करें तो महागठबंधन में यानी इंडिया गठबंधन में अभी भी झमेला बाकी है। हालांकि वाम दलों ने पूरी तरह से एक्सेप्ट कर लिया है, जो उन्होंने डिमांड किया था वो उन्हें मिल गया है, लेकिन कांग्रेस के विद्रोही तेवर से कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन में समस्याएं हो रही हैं। लेकिन Bihar की सीटों के बंटवारे में एक तरफ जहां राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख पशुपति कुमार पारस काफ़ी नाराज़ नजर आ रहे थे, मंत्री पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और पिछले चार वर्षों से लगभग वो मंत्री पद पर काबिज थे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Bihar में विधानसभा के चुनाव के बाद पशुपति कुमार पारस ने लोक जनशक्ति पार्टी को दो फाड़ कर दिया था, जिसमें पांच सांसदों को लेकर के वो एक अलग पार्टी बना करके अब शामिल हो गए थे मंत्रिमंडल में। चिराग पासवान अकेले पड़ गए थे और वही चिराग पासवान अब पशुपति कुमार पारस को अकेले कर दिए हैं। इस पूरे कहानी को लेकर के आपको याद होगा कि एक्स पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ अपनी तस्वीर पोस्ट की है और साथ ही अपने नाम के साथ एक बार फिर से मोदी का परिवार लिखा है, जिसे वो कुछ दिन पहले ही सीट बंटवारे के समय हटा दिए थे। अपनी एक एक्स पोस्ट में उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी एनडीए का अभिन्न हिस्सा है। इसी के साथ उन्होंने एनडीए से अलग होने की अटकलों पर भी विराम लगा दिया है। अब इसके मायने आप समझिए, उन्होंने जो ट्वीट करके लिखा है वो तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन आपको बता दें कि उन्होंने स्पष्ट किया है कि हमारी पार्टी रालोजपा एनडीए का अभिन्न अंग है। माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे भी नेता हैं और उनका निर्णय हमारे लिए सर्वोपरि है एवं उनके नेतृत्व में पूरे देश में 400 प्लस सीट जीतकर तीसरी बार रिकॉर्ड तोड़ बहुमत से एनडीए की सरकार बनेगी। इसके साथ ही पारस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ अपनी एक तस्वीर भी पोस्ट की है। पारस ने अपनी पोस्ट में पीएम मोदी के साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को भी टैग किया है। अब आप समझ सकते हैं कि इसके मायने क्या हैं। वर्तमान में जो स्थिति है और पशुपति कुमार पारस के पार्टी की स्थिति है, उसमें आपको बता दें कि बिखरने और टूटने का सिलसिला जारी है। कई पशुपति कुमार पारस के इर्द गिर्द रहने वाले नेताओं ने, नेत्रियों ने रो रो करके ये बात कही है कि उन्होंने एक फैसला लिया था जो पूरी तरह से निराधार साबित हुआ, उनके कैरियर पर इसका गहरा आघात पहुंचा है। आप समझ सकते हैं कि जिस उम्मीद में मृग मारीचिका की तरह पशुपति कुमार पारस के मंत्री पद को देख करके पशु पशुपति कुमार पारस की तरफ लोग खींचे चले आए थे, उन सभी लोगों को झटका लगा है। हालांकि राजनीति में इन सब बातों का बहुत महत्व नहीं होता है, लेकिन पशुपति कुमार पारस ने एक बात तो साफ कर दिया है कि वो अब एनडीए का हिस्सा हैं और एनडीए के लिए वो प्रचार भी करेंगे। हाजीपुर से उतरने का जो उन्होंने बात किया था, इससे पहले आपको बता दें कि कहा जाता है कि जो आप बोएंगे वही काटेंगे। कुछ दिन पहले तक पशुपति कुमार पारस यही कहा करते थे कि चिराग पासवान कहाँ है एनडीए में, कौन कहता है कि वो एनडीए में है, लेकिन आज वही स्थिति पशुपति कुमार पारस की हो गई है। आज पशुपति कुमार पारस को ये साबित करना पड़ रहा है, अपनी लॉयल्टी दिखानी पड़ रही है जो कल तक वो दूर हो गए थे। अब देखना दिलचस्प होगा कि आगे होता क्या है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।